गाँव पालमपुर की कहानी। अवलोकन। उत्पादन के कारक। काल्पनिक गाँव पालमपुर एक भली भांति विकसित गाँव है, जो अपने पड़ोसी गाँव और कस्बों के साथ सड़क से अच्छी तरह जुड़ा है। विभिन्न जातियों से संबंधित 450 परिवार पालमपुर में रहते हैं। गाँव में बिजली और सिंचाई के उचित साधन हैं। यहाँ दो प्राथमिक स्कूल हैं, एक माध्यमिक स्कूल, एक सरकार द्वारा संचालित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और एक निजी डिस्पेंसरी है। देश के किसी अन्य गाँव की भांति कुछ गैर कृषि गतिविधियों सहित कृषि पालमपुर की प्रमुख उत्पादक क्रिया है। उत्पादन का संगठन। उत्पादन का मुख्य उन वस्तुओं और सेवाओं को प्रदान करना है जिनकी हमें आवश्यकता होती है। उत्पादन के लिए अनिवार्य रूप से चार कारकों के संयोजन की आवश्यकता होती है: भूमि, श्रम, भौतिक पूंजी और मानव पूंजी। भूमि सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता है। इसमें मृदा, जल, वन, खनिज इत्यादि जैसे प्रकृति के सभी उपहार सम्मिलित हैं। श्रम अर्थात वे लोग जो किसी उत्पादन क्रिया को पूरा करने के लिए कार्य करते हैं। यह मानवीय प्रयास शारीरिक या मानसिक हो सकता है। भौतिक पूंजी उत्पादन के विभिन्न चरणों में आवश्यक आगत का एक प्रकार है। भौतिक पूंजी स्थिर पूंजी या कार्यशील पूंजी हो सकती है। स्थिर पूंजी में उपकरण, मशीनरी, कंप्यूटर, टरबाइन, जनरेटर, भवन आदि सम्मिलित हैं। कार्यशील पूंजी में उत्पादन क्रिया की प्रकृति के अनुसार कच्चा माल उत्पादन के दौरान या माल खरीदने हेतु भुगतान करने के लिए उपलब्ध नकदी सम्मिलित हैं। मानव पूंजी, भूमि, श्रम और भौतिक पूंजी का प्रभावी उपयोग करने के लिए मानव पूंजी सबसे महत्वपूर्ण कारक है। मानव बुद्धिमत्ता के बिना कोई भी उत्पादन गतिविधि नहीं चलाई जा सकती।